भारत चाइना के बाद दूसरा सबसे ज्यादा आबादी वाला देश है, लेकिन भारत की जनसंख्या जिस गति से बढ़ रही है उसको देखते हुए तो लगता है कि भारत जल्दी चाइना से भी ज्यादा आबादी वाला देश बन जाएगा। और जितनी ज्यादा आबादी उतनी ही ज्यादा गाड़ियां और उतना ही ज्यादा ट्रैफिक। टॉमटॉम ट्रैफिक इंडेक्स 2022 की रिपोर्ट के अनुसार बेंगलोर दुनिया की दूसरी सबसे ज्यादा ट्रैफिक कंजेस्टेड सिटी है। यहाँ आए दिन ऐसे हालात बनते रहते हैं कि अगर आपको पांच किलोमीटर ड्राइव करना है तो आपको 18 मिनट 40 सेकंड का टाइम लगता है। वहीं अगर आप साइकिल से पांच किलोमीटर जाएंगे तो इससे भी कम समय लगेगा। और ये सिर्फ बेंगलोर की बात नहीं है, India के सभी बड़े शहरों के यही हाल हैं, जिसके कारण time waste, air pollution, noise pollution, भीड़ भाड़ हमारी जिंदगी का हिस्सा बन चुकी है और आजकल इस पर कोई ध्यान भी नहीं देता। लेकिन ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और इसका एक सिंपल सॉल्यूशन है कि गाड़ियों को बैन कर दिया जाए। और ये मजाक नहीं है, ऐसा कई सारी countries कर भी रही हैं, क्योंकि गाड़ियां ही Air Pollution की बहुत ज्यादा जिम्मेवार हैं। अगर दिल्ली शहर की बात करें तो centre for science and environment की 2022 की रिपोर्ट के अनुसार गाड़ियों से निकलने वाले धुएं की वजह से 51% Air Pollution हो रहा है दिल्ली में। और यही हाल मुंबई, कोलकाता, बेंगलोर जैसे शहरों के भी हैं। वहीं noise pollution की बात करें तो यूनाइटेड नेशन प्रोग्राम की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के नॉइजेस शहरों की बात करें तो India, पाकिस्तान, बांग्लादेश और नेपाल दुनिया के सबसे ज्यादा नॉइजेस शहर इन्हीं देशों में है। नंबर वन पर है बांग्लादेश का ढाका और नंबर टू पर है यूपी का मुरादाबाद। और मोटर Vehicles ही नंबर वन सोर्स है Air Pollution का और noise pollution का। और आप ये बात ऑब्जर्व भी कर सकते हैं कि जितनी हॉर्न की आवाज इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आती है उतनी दुनिया के किसी देश में नहीं आती। और इसमें कोई दो राय नहीं, चाहे Air Pollution हो या noise pollution हो, इन दोनों का सबसे बड़ा रीजन मोटर Vehicles ही है। और आप लोगों को याद भी होगा कि कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन लगा था, उस समय हवा इतनी साफ हो गई थी जितनी कई दशकों में नहीं हुई है, क्योंकि उस समय सड़कों से गाड़ियां गायब हो गई थी और वहीं ट्रैफिक होता ही गाड़ियों की वजह से है। अगर हम पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज करें तो बस, ट्रेन, मेट्रो आदि, तो इतना ट्रैफिक होगा ही नहीं। और वहीं कम दूरी के लिए अगर हम साइकिल से या पैदल जाएं तो और भी अच्छा है। और जितनी ज्यादा गाड़ियां होंगी उतना ही ज्यादा रोड कंस्ट्रक्शन होगा और उतना ही ज्यादा कंक्रीट हम बिछाते जाएंगे, जिसकी वजह से बारिश का पानी जमीन में नहीं जा पाएगा और ज्यादा बाढ़ आएगी और ग्राउंड वाटर लेवल भी रिचार्ज नहीं होगा, क्योंकि पानी जमीन में तभी जाता है जब मिट्टी हो, घास हो या कोई नेचुरल लैंडस्केप हो। और वहीं एक और बड़ी प्रॉब्लम है रोड एक्सीडेंट की। एनसीआरबी 2021 की रिपोर्ट के अनुसार हर दिन भारत में 82 मर्डर्स हुए हैं। और वहीं रोड एक्सीडेंट की बात करें तो 422 लोगों की जान हर दिन जाती है रोड एक्सीडेंट के कारण। और एक और बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट होती है गाड़ियों की वजह से, जिसका नाम है Climate Change, क्योंकि गाड़ियों से निकलने वाली greenhouse gases climate change की रफ्तार को बढ़ा रही हैं। और वहीं हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने भी डीजल से चलने वाली गाड़ियों को 10 लाख से ज्यादा आबादी वाले शहरों में बैन करने का सुझाव दिया है, क्योंकि पेट्रोल इंजन की तुलना में डीजल इंजन चार गुना ज्यादा nitrogen dioxide और 22 गुना ज्यादा हजार्डियस particulate matter प्रोड्यूस करता है। और यही रीजन है कि आने वाला टाइम electric vehicles का होगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप घर बैठे पैसे कमाना चाहते हैं तो Care Nature के साथ जुड़कर आप ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमें कॉन्टेक्ट करें, हमारी डिटेल डिस्क्रिप्शन में है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जय हिंद।